नमस्कार दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज हम लोग atomic structure, fundamental concepts of inorganic chemistry. आप सभी का इस सेशन में जोरदार स्वागत है। फंडामेंटल लर्निंग है ये इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की। मतलब यूँ तो एटॉमिक स्ट्रक्चर एक ऐसा चैप्टर है जो फिजिकल केमिस्ट्री का पार्ट माना जाता है, बट एटॉमिक स्ट्रक्चर में बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स ऐसे हैं जिनका इस्तेमाल आप इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में बहुत बहुत ज्यादा करते हैं। तो यूँ कह लीजिए कि इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की जो फंडामेंटल लर्निंग है, बेसिक लर्निंग है, उसमें एटॉमिक स्ट्रक्चर के कुछ पार्ट काफी ज्यादा हेल्पफुल है। इनफैक्ट उसका बैकबोन आप कह सकते हो। जैसे लाइक अगर मैं बोलूं तो क्वांटम नंबर्स, उसके बिना आप इनऑर्गेनिक को प्रोसीड ही नहीं कर सकते हो। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का पार्ट, लेकिन बिना एटॉमिक स्ट्रक्चर के आप मदद से, बिना उसको यूज किए हुए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को डील नहीं कर सकते हो। केमिकल बॉन्डिंग में आप एटॉमिक ऑर्बिटल्स, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स पढ़ते हो, एटॉमिक ऑर्बिटल्स का कॉम्बिनेशन करते हो तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स आपका आता है। वहाँ नोडल प्लेन बनाते हो, पाई बनाते हो, सिग्मा बनाते हो, तो जब तक आप ऑर्बिटल को समझोगे नहीं वो कैसा दिखता है, how does it look, उसका ओरिएंटेशन क्या है, उसमें नोड्स कहाँ है, कहाँ इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, कहाँ इलेक्ट्रॉन कम है, उसकी सिमेट्री कैसी है, तब तक आप केमिकल बॉन्डिंग के मास्टर नहीं हो सकते हो। सीख तो ले सकते हो लेकिन मास्टर नहीं हो सकते हो। तो यूँ कह लीजिए कि इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का ये चैप्टर ना होते हुए भी इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की धड़कन है। कौन सा चैप्टर? Atomic structure. हाँ, इसके वैसे पार्ट को हम लोग इसमें कवर करने नहीं जा रहे हैं। इस पार्ट में दो पार्ट एटॉमिक स्ट्रक्चर का आप कह लो, एक मैथमेटिकल कैलकुलेशन से जो रिलेटेड पार्ट होते हैं जिसमें बोर्स मॉडल आते हैं, श्रोडिंगर्स मॉडल आते हैं, उस पार्ट को छोड़ दो तो बाकी पूरी एटॉमिक स्ट्रक्चर हमारे इस पार्ट में इन्वॉल्व है। उस पार्ट की बातें हम लोग बाद में करेंगे, ठीक है। तो फिलहाल जो हमारा ये चैप्टर हमने बोला atomic structure, fundamental concepts of inorganic chemistry या elementary concepts of inorganic chemistry, इसमें क्या है? Quantum number, shell, subshell, orbitals, node, nodal planes, total nodes, इन सब चीजों के बारे में, period number, group number, connectivity, periodic table का फॉर्मेट, इन सब चीजों के बारे में हम लोग तालमेल बिठाएँगे। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग बिना समय गवाए, ठीक है। चलिए आइए, सबसे पहले शुरुआत करूँ, मैं पहला टर्म लिखूं एटम। नाइन टेंथ से आप पढ़ते हो, एकदम बेसिक लेवल से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, जहाँ जो डाउट होगी आप एकदम सीरियसली पूछेंगे मेरे से, ठीक है। आ जाओ, सबसे पहला टर्म मैं लिख रहा हूँ एटम।
एटम दो टर्म से मिलके बना हुआ है, ए और टॉम, ठीक है, ए प्लस टॉम। ए का मतलब होता है नॉट, ए मींस नॉट और टॉम मींस डिवीजन। जिसका फर्दर डिवीजन पॉसिबल ना हो एटम बोलते हैं। डाल्टन साहब ने सबसे पहले एटम को इंट्रोड्यूस करा था, जॉन डाल्टन आपने सुना है, 1808, 1808। ये 1808 आज की ईयर से बहुत ज्यादा पहले की बात नहीं है, 210 साल 215 साल पहले की बात है। मतलब यूँ कह लीजिए कि हमारे साइंस में एटम की एंट्री होती है मात्र 200 सालों पहले, मतलब हमारे तीन जनरेशन पहले। और एटम की एंट्री के बाद 100 सालों तक हम एटम को इसी फॉर्म में पढ़ते हैं कि atom is indivisible, atom is indivisible. इसका मतलब क्या हो गया? Atom is indivisible. हम अगले 100 सालों तक करीब करीब यही पढ़ते हैं कि एटम इज इंडिविजिबल, मतलब हम उसको डिवाइड नहीं कर सकते हैं, ब्रेक नहीं कर सकते हैं, वो किसी और चीज से मिलके नहीं बना है, इंडिविजिबल। मतलब किसी भी पदार्थ का, मैटर का सबसे ultimate minute and fundamental thing is atom. This has been considered by John Dalton कि परमाणु किसी चीज से मिलके नहीं बना है, परमाणु सबसे छोटा सूक्ष्मतम कण है किसी भी पदार्थ का। हिंदी में बोल रहा हूं। बहुत सारे लोगों को मैंने बोलते सुना है, लोग ये बोलते हैं कि परमाणु की खोज, एटम का खोज सबसे पहले इंडिया में हुआ था, मतलब इंडिया में उसके बारे में बातचीत की गई थी और ऋषि कणाद का नाम लिया जाता है उसमें। अगर आप में से किसी ने शायद ये सुना हो कि सबसे पहले एटम के बारे में ऋषि कणाद ने बोला था, हो सकता है आप में से भी बहुत सारे लोग जानते हो इस चीज को, मुझे नहीं पता है, तो मैं बता दूँ, डेफिनेटली ऋषि कणाद ने एटम के बारे में बोला था, इसमें कोई दो राय नहीं है, बट उन्होंने जो परमाणु बोला था वो एटम नहीं था, वो परमाणु था। उस समय में परमाणु, जब ऋषि कणाद ने परमाणु के बारे में बोला था तो उस समय में परमाणु समय को मेजर करने के लिए इस्तेमाल होता था, टाइम को। जी हाँ, वो एटम नहीं था। तो बहुत लोगों का ये कंफ्यूजन है, वो परमाणु को समझते हैं कि वो यही वाला एटम है। जी नहीं, टाइम को एग्जैक्टली मुझे याद नहीं है, मैं भूल रहा हूं, कभी-कभी याद रहता है, कभी स्लिप कर जाता है। प्रोबेबली 26.3 माइक्रोसेकेंड शायद आज के हिसाब से शायद, या अगर मैं मिस कर रहा हूं तो इसी के आसपास कुछ है। मतलब 10 टू द पावर 2 लगभग ले लो, इतने माइक्रोसेकेंड को उस समय में एक परमाणु बोला जाता था। वही है शायद 26.3 ही है एग्जैक्टली, शायद लग रहा मैं सही हूं। मतलब 26.3 माइक्रोसेकेंड को एक परमाणु बोला जाता था उन दिनों। तो वो वाले जो ऋषि कणाद ने बताया था परमाणु, ये अलग था। इनके हिसाब से जो ये परमाणु था ये बिल्कुल अलग था। ये एटम नहीं है, ये परमाणु तो है but this is not atom. ये मेजरमेंट ऑफ टाइम था, समय को मेजर करने का ये एक तरीका था, और जिसमें कि एक परमाणु शायद अगर मैं सही हूं तो इक्वल्स टू 26.3 माइक्रोसेकेंड, मतलब क्या हो गया 26.3 into ten to the power minus six second. इसीलिए बोलता हूं व्हाट्सएप से जो लिए हुए ज्ञान होते हैं ना वो खतरनाक होते हैं। हा? लोग ऐसे बोलते हैं कि हाँ ठीक है, वो उससे ये मतलब नहीं है, वो हमारी जो चीजें थी टाइम को उस समय में इतने छोटे माइन्यूट लेवल पर मेजर करना इज बवंडर, बहुत बड़ी बातें हैं। उन दिनों जब इंडिया का कोई नामो निशान नहीं था, वो तो अंग्रेजों के आने के बाद हम लोग एक जगह हो करके वो चीजें हुई, अदरवाइज क्या सब छोटा छोटा अपने आप में कंट्री या स्टेट कह लो सब अलग अलग थे। तो उससे काफी पहले की बातें चल रही है, काफी पहले की। तो उन दिनों ऋषि कणाद ने जो परमाणु बोला था वो टाइम का मेजरमेंट था। परमाणु, अणु, ये सारा टाइम का मेजरमेंट था, समझ रहे हो ना। जो आप नक्षत्र बोलते हो ये सब टाइम का मेजरमेंट था, नहीं बोलते हो नक्षत्र, मास, ये सब वगैरह वगैरह, ये टाइम का मेजरमेंट था। युग, ये टाइम का मेजरमेंट था। तो परमाणु सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट था टाइम का, स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ टाइम। तो ये बिल्कुल एटम नहीं है, इसलिए मैं बोल दूं कभी कोई व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी वाले गुरुजी मिल जाए तो उनको आप बताइएगा कि ये भाई टाइम का सबसे छोटा यूनिट था और वो परमाणु ये नहीं है। बाद में ठीक है वो चीजें बंद हो गई, लोग इसको इस्तेमाल करना बंद कर दिया लोगों ने, तो एटम का ही हिंदी हम लोगों ने परमाणु कंटिन्यू किया। तो एनीवेज अब आते हैं। तो डाल्टन साहब ने जिस एटम के बारे में बोला, उन्होंने बोला एटम मींस नॉट डिवीजन, मतलब जो डिविजिबल नहीं है, जिसका डिवीजन नहीं हो सकता, जिसको फर्दर हम किसी और पार्टिकल में ब्रेक नहीं कर सकते हैं। और नेक्स्ट हंड्रेड ईयर तक, करीब करीब सौ सालों तक यही कॉन्सेप्ट चला, एटम इज इनडिविजिबल। और इससे रिलेटेड तीन चार बातें जो उन्होंने बोली वो कहलाया डाल्टन्स एटॉमिक थियरी, जो आपने नाइन टेंथ में हाँ पढ़ रखा, आपने आपने पढ़ रखा है, एटम इज इनडिविजिबल, याद करो।
एटम इज स्ट्रक्चरलेस, हाँ सही लिखा है किसी ने। Atom neither can be created nor can be destroyed, atom is ultimate thing या ultimate fundamental particle of matter. Nine tenth में आपने पढ़ा है। ये सौ सालों तक ये कॉन्सेप्ट चला। मैं अगले पेज पर आता हूं। इस तरह से डाल्टन्स एटॉमिक थियरी, जो डाल्टन साहब ने एटम के बारे में कुछ बातें करी वो क्या थे, इनमें से चार पॉइंट आ जाइए। पहला पॉइंट, एटम इज इंडिविजिबल। हिंदी में क्या बोलते हो लोग इसको? अविभाज्य। नहीं जी, अरे भाई हिंदी भी जाना करो कभी कभी, अविभाज्य। तो atom indivisible. Second, atom is structureless, परमाणु का कोई आकार नहीं होता है, आकारहीन, सही है। Third point, atom neither can be created nor can be destroyed, ना तो आप परमाणु को बना सकते हो, neither can be created nor can be destroyed, ना तो एटम को आप बना सकते हो और ना ही एटम को आप नष्ट कर सकते हो। और atom is ultimate fundamental particle of matter, ultimate fundamental particle of matter, सही है। किसी भी पदार्थ का सबसे सूक्ष्मतम कण, हिंदी में इसको यही बोलते हैं आप, सूक्ष्मतम कण बोलते हो ना। तो एनीवेज, खैर हिंदी भी कभी-कभी लिखनी चाहिए। तो ये चीजें डाल्टन्स का एटॉमिक थियरी कहलाया। करीब करीब हंड्रेड इयर्स तक हमने बोला कि यही कॉन्सेप्ट चला, मतलब लोगों को यही लगते रहा कि एटम वाकई इंडिविजिबल। बीच में बहुत सारे लोगों ने ट्राई किया, कोशिश भी करी ये समझने की क्या वाकई एटम इंडिविजिबल है, वो डिवाइड इंडिविजिबल मतलब जिसका डिवीजन नहीं संभव है, जिसको डिवाइड ब्रेक नहीं किया जा सकता। लोगों ने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए लेकिन कुछ ज्यादा हाथ नहीं लगा। जूलियस प्लकर एक साइंटिस्ट थे, अ, 1859, अठारह सौ उनसठ मतलब 1860 के अराउंड, हालांकि उन्होंने और पहले ही फोर्टीज में एक्सपेरिमेंट स्टार्ट कर लिया था। उनको यह एहसास हुआ, थोड़ा सा उनको यह चीज लगा एक्सपेरिमेंट के दौरान <coughs> कि ऐसा हो सकता है, लग रहा है कि एटम में कुछ है, मतलब, अ, एटम कुछ चीजों से बना है।
तो आपने सुना होगा discharge tube experiment nine tenth में। जूलियस प्लकर वो साइंटिस्ट थे जिन्होंने सबसे पहले वो डिस्चार्ज ट्यूब एक्सपेरिमेंट स्टार्ट करा था, बट वो बहुत सक्सेसफुल उस समय में नहीं रह पाया। वो परख नली वाला जो प्रयोग आप लोगों ने नाइन टेंथ में पढ़ा है, हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट ने, दोनों बोर्ड वालों को पढ़ना होता है, एक बोलते वो परख नली वाली प्रयोग और एक कैथोड एनोड रे इस तरह करके डिस्चार्ज ट्यूब एक्सपेरिमेंट बोलते हो। ये एक्सपेरिमेंट एक्चुअली स्टार्ट किया गया था जूलियस प्लकर के द्वारा, समझ रहे ना, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं हो पाए। उसी एक्सपेरिमेंट को ऑस्टेन या और दूसरे साइंटिस्ट लोगों ने मिलके आगे बढ़ाया और अल्टीमेटली थॉमसन साहब, थॉमसन, जे जे थॉमसन आपने सुना, उनके हाथ लगा सबसे पहला पार्टिकल उन्होंने डिस्कवर किया एटम का। क्या था वो? इलेक्ट्रॉन था ना। इलेक्ट्रॉन बेसिकली 1876 में ही उन्होंने बोल दिया, 1876 में, लेकिन 8-10 साल लगा इन चीजों को कंफर्म करने में। इसीलिए आप बहुत सारे जगहों पर ईयर उसका अलग-अलग देखेंगे इलेक्ट्रॉन के डिस्कवरी का, कहीं देखेंगे 1876, कहीं देखेंगे 1886। तो जो आ, उसको कह सकते हैं अप्रूवल है उसका, वो 1886 का अप्रूवल है और 1896 भी ईयर लिखा जाता है क्योंकि इलेक्ट्रॉन के स्पेसिफिक चार्ज के बारे में 1906 में डिस्कस किया गया, इसीलिए कहीं पर 1886 भी बोला जाता, कहीं 1880, 1896 भी। आप 96 बोले तो ज्यादा मजा आएगा, वही बोले आप, क्योंकि स्पेसिफिक चार्ज आता है। मैं एक बार फिर से इसको रिपीट कर दे रहा हूं। आइए, पिछले पेज में हम लोगों ने बोला एटम को डाल्टन साहब ने बोला कि एटम इज इंडिविजिबल, और आप यहां पे लिख सकते हैं कॉन्सेप्ट गेट्स कंटिन्यूड टिल 1900, 1900 तक, या 1896 लिख सकते हैं, 86 ही लिखिए आप, यहां पे 86 पहले लिखिए। 1808 से 1886 मतलब 80 सालों तक यह कॉन्सेप्ट कंटिन्यू चला। क्या चला कि एटम वाकई इंडिविजिबल है। उन दौरान डाल्टन साहब का बहुत सारा थियरी आया फिजिकल केमिस्ट्री में, आप उनके थियरीज को पढ़ते हैं, और भी बहुत सारी चीजें। डाल्टन के नाम बहुत क्रेडिट्स हैं। क्योंकि आज की केमिस्ट्री में हम लोग डाल्टन वाली चीजों को पढ़ते नहीं है ज्यादा, इसी वजह से डाल्टन के क्रेडिट्स को हम नहीं समझ पाते। अदरवाइज अगर आप सिक्स सेवेंथ की केमिस्ट्री को अब पलट करके पढ़ना शुरू करें ना, तो आपको डाल्टन की बहुत सारी चीजें समझ में आएंगी।
जिन दिनों एलिमेंट का एटॉमिक नंबर नहीं मालूम, कुछ नहीं पता, एलिमेंट को प्रेजेंट करने का तरीका, सजाने का तरीका, ये सब डाल्टन साहब क्या करते थे, गोल्ड को अलग सिंबल से दिखाते थे, सिल्वर को अलग सिंबल से दिखाते थे, पिक्टोरियल डायग्राम तैयार करके। तो डाल्टन के नाम बहुत सारे क्रेडिट्स हैं भाई साहब। हम लोग अपने साइंस में इतना ज्यादा थियरी या कह सकते हैं कि इतने ज्यादा सिलेबस कंटेंट को लेके आगे बढ़ते हैं कि डाल्टन का वो सब क्रेडिट हम लोग पढ़ नहीं पाते। अदरवाइज अगर आप जानना चाहें तो डाल्टन्स क्रेडिट कभी गूगल पे सर्च करें, आपको समझ में आएगा। आज लगता है कि डाल्टन साहब ने फंसा दिया केमिस्ट्री को, 100 साल तक केमिस्ट्री फिजिक्स का ग्रोथ उन्होंने, डेवलपमेंट उन्होंने रोक रखा, ये बोल के कि एटम का डिवीजन ही नहीं होगा। आज ये बात आपको इसलिए इजी लगती है क्योंकि आज आप चाँद पे जा चुके हैं, लेकिन उन दिनों ये बात आप नहीं बोल सकते थे, क्योंकि उन दिनों अपने आप में ये बोलना कि किसी मैटर का सबसे अल्टीमेट फंडामेंटल थिंग एटम है, यही बहुत बड़ी बात थी। तो डाल्टन कोई ऐसे वैसे साइंटिस्ट नहीं समझे जाते थे, बहुत बड़े तुर्रम खान थे। Sir, I am your old student of 2015. Whenever see your smile comes on my face, I want to attend your class again, sir, due to magnetism of your teaching style. अरे बाप रे बाप, <laughs> थैंक यू। चलिए आ जाया कीजिए यूँ ही कभी कभी हवेली पर टहलते बहलते। अब तो हमारी हवेली भी ऑनलाइन हवेली हो गई है। हा? अच्छा भाई साहब को बहुत तेज नींद आ रही है। <laughs> तो खींचिए चादर चादर और तान के सो जाइए अंदर में, और CO2 SO2 की खुशबू लेते हुए एकदम बड़ी जबरदस्त नींद लेते जाइए। अभिषेक जी नींद आ रही है तो हम क्या कर सकते हैं भाई, इसमें कोई लिखना भी आ रहा है, इसमें कौन सी बातें लिखनी है कि नींद आ रही है, सो जाना है, कब नहीं आती है भाई, हमेशा तो नींद ही आते रहती है। चल अच्छा, तो डाल्टन्स एटॉमिक थियरी ये हमने पॉइंट कर दिया। अब आज की डेट में, हाँ यहां पे दो बातें, ये तो आपने क्लियर कर लिया कि इंडिया में जो परमाणु था वो परमाणु ये वाला एटम वाला परमाणु नहीं है, वो टाइम का स्मॉलेस्ट यूनिट था, ठीक है। अब आइए, एक अणु में दो परमाणु बोला जाता था उन दिनों, एक अणु में दो परमाणु बोला जाता था उन दिनों, मतलब अगर एक अणु में टाइम देखना है तो 26.3 इंटू टू, 56.6 इतना, 52.6 इतना माइक्रोसेकेंड एक अणु में कहा जाता था। तो वो अलग चीजें थी और ये वाली अलग चीजें। चलिए आ जाइए अभी पे। तो डाल्टन्स के एटॉमिक थ्योरी को आपने समझा कि एटम इनडिविजिबल है, एटम स्ट्रक्चरलेस है, एटम को ना क्रिएट कर सकते हैं ना डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, और एटम अल्टीमेट फंडामेंटल पार्टिकल है मैटर का। अब मैं बातें करूँ आज के डेट में मॉडर्न केमिस्ट्री में इनमें से कितनी बातें कंटिन्यू हो रही है।
क्या बोला मैंने? मॉडर्न केमिस्ट्री में इनमें से कितनी बातें कंटिन्यू हो रही है? पहला पॉइंट, एटम इज इंडिविजिबल। आप मुझे बताएं क्या यह कंटिन्यू हो रही है, यस और नो? एटम इज इंडिविजिबल, क्या यह कंटिन्यू हो रही है चीजें, यस और नो? नो, बिल्कुल एट ऑल, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो चलो मैं लिखता हूं, इन मॉडर्न केमिस्ट्री, आराम से, हाँ बिल्कुल नहीं हो रही continue. Atom is suppose to be composed of many subatomic particles. आराम से सीखिए एकदम अच्छे से। Some of them are permanent and some exist temporarily. क्या बोला मैंने? मैंने बोला कि आज अब हम लोग एटम को मानते हैं, atom is suppose to be composed of, atom माना गया कि बना है बहुत सारे सब एटॉमिक पार्टिकल्स, ठीक है, मेनी सब एटॉमिक पार्टिकल्स। एटम के फॉर्मेशन मतलब एटम का जो एग्जिस्टेंस है उसके पीछे बहुत सारे सब एटॉमिक पार्टिकल है। अब हमने अगला पॉइंट लिखा है, कुछ इसमें से परमानेंट है, मतलब हैं और हैं और रहेंगे, और कुछ इसमें से टेम्पररली एग्जिस्ट कर रहे हैं, मतलब वो आए, बने, टूटे, कन्वर्ट हुए, गए, आए, बने, मतलब बना, खत्म हुआ, टूटा, दूसरे में कन्वर्ट हो गया। तो कुछ परमानेंट है और कुछ टेम्पररी है। समझ रहे हैं चीजों को? जैसे आपका घर है, वो एटम है, और उसमें बहुत सारे लोगों का, आप घर में अगर आप, आप हैं, आपके दूसरे भाई हैं, बहन है, मम्मी है, पापा है, चार लोग पांच लोग हैं, तो क्या घर यही पांच लोग हैं? नहीं, बहुत सारे लोग हैं इसके बाद भी उस घर में, लेकिन कुछ लोग टेम्पररी हैं, कुछ लोग परमानेंट हैं।
समझ में आ रही है चीजें? तो अगर आपसे कोई पूछता है कि घर में कौन-कौन है, तो आप अपना नाम बताते हैं, भाई का, बहन का, माँ का, पापा, इन लोगों का नाम बताते हैं जो उस घर में है, बाकी लोगों का नाम नहीं बताते हैं। लेकिन अगर आपसे अच्छे से इलेबोरेट करके बोला जाए कि क्या वाकई यही चार ही लोग इस घर का, घर के मेंबर हैं और कोई इस घर में है ही नहीं क्या, तब आप इलेबोरेट करते नहीं, नहीं है तो कैसे नहीं है, बहुत सारे लोग हैं, ये हैं, वो हैं, आते हैं जाते हैं, स्टाफ है, नौकर है, दादाजी हैं, दादी जी, मतलब बहुत सारे लोगों का फिर कंट्रीब्यूशन आप काउंट करवाते हैं। तो यही बातें मैं कह रहा हूं। एटम में कुछ पार्टिकल्स परमानेंट हैं, कुछ टेम्पररी है। सर मतलब आप समझ लीजिए ना अच्छे से, आपको खुद पता चल रहा होगा। इलेक्ट्रॉन का नाम आपने सुना है, 1896, 86 वहां पे लिखा हमने डिस्कवरी, 96 क्यों बोलते हैं मैं आगे एक्सप्लेन कर दूंगा, स्पेसिफिक चार्ज के कारण। सर आप जो पढ़ाते हैं, हम इंजीनियरिंग कर रहे हैं, आपका कॉन्सेप्ट अभी तक याद है, बहुत हेल्प मिला, thank you Raviraj. मुझे याद आ रहा है शायद आप 2019 बैच वाले हैं, क्योंकि कभी-कभी यूट्यूब पर आते हैं वो आरआर लिखा हुआ याद आते रहता है मुझे शायद। Thank you. हाँ, इंजीनियरिंग में फर्स्ट ईयर में काफ़ी कुछ चीज़ें यहाँ से जाती हैं, वहाँ पे आपको पढ़ने को बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं, खास करके हमारा पढ़ाया हुआ मेटेलिक बॉन्ड आपको बहुत ज़्यादा काम आएगा। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में इंजीनियरिंग में अगर आप सही से केमिस्ट्री करेंगे तो वो मेटल मेटल बॉन्ड वाले बहुत सारे एग्जाम्पल्स मैं करवाता हूँ, बहुत सारी चीज़ें इनफैक्ट आती है, मोटी वगैरह हमारा काफ़ी यूज होता है वहाँ पे। चलो good, keep it up, thank you. NEET में नहीं, अरे भाई नीट में भी आता है यार, <laughs> नीट में तो लाइफ लॉन्ग केमिस्ट्री की यूज होती रहेगी आपको। चलिए आइए, इलेक्ट्रॉन, उसके बाद आ जाओ प्रोटॉन, आसपास ही दोनों, और न्यूट्रॉन। 1932, आप नाइन टेंथ से इसी पार्टिकल को तो पकड़ के चलते हैं और बोलते हैं एटम में यही है। एक्चुअली ये परमानेंट सब एटॉमिक पार्टिकल्स है, ये परमानेंट सब एटॉमिक पार्टिकल्स है, मतलब ये कहीं नहीं जा रहे हैं, ये है तो है, ये परमानेंट सब एटॉमिक पार्टिकल्स बोले जाएंगे। एटम के पार्टिकल को सब एटॉमिक पार्टिकल्स बोलेंगे, ठीक है लोग। इसके बाद बहुत सारे टेम्पररी है। सबसे पहले पता चला था पॉजिट्रॉन के बारे में, सीडी एंडरसन थे, इन्होंने सबसे पहले पॉजिट्रॉन के बारे में 1932 में 1932 में बताया था। मतलब समझिए न्यूट्रॉन के आसपास पहला एंटी पार्टिकल बोला जाता है। अगर किन्हीं को पता हो एंटी पार्टिकल तो ठीक है, अदरवाइज मैं आगे डिस्कस करूंगा, ठीक है, कि पहला एंटी पार्टिकल जो सबसे पहला एंटी पार्टिकल ढूंढा गया था, डिस्कवर किया गया था, वो था पॉजिट्रॉन। आप यहां ब्रैकेट यहां लिख सकते हैं First discovered anti particle. ये एंटी पार्टिकल क्या होता है वो आगे सीखेंगे आप, मैं बता दूँगा। सबसे पहला एंटी पार्टिकल जो ढूंढा गया था वो क्या था? That was positron. तो 1932 में ये पॉजिट्रॉन आया था, मतलब इसको ढूंढा गया। तो ये सारे और भी हैं, पॉजिट्रॉन, उसके बाद मेजॉन्स, मेजॉन्स ये आया था 1947 के अराउंड, एंटी प्रोटॉन 1956 में, पॉजिट्रॉन को 1932 कहीं 1935 भी लिखा जाता है, एंटी प्रोटॉन, न्यूट्रिनो, बहुत सारे हैं, पियोन्स, जियोन्स, बेरॉन्स, सेकॉन्स, हाइपेरॉन्स, बहुत सारे, बहुत सारे तरह के हम लोग बोलते हैं, muons, neutrinos, bosons, intermediate bosons, sigma, quarks, बहुत तरह के पार्टिकल्स होते हैं यार। तो हमें उधर हाथ नहीं डालना, मेनी मोर, बहुत सारे। लेकिन ये सारे जो पार्टिकल्स होते हैं ये टेम्पररी पार्टिकल्स हैं। जरूरी नहीं है कि हमेशा एटम में वो उस वो रहे। एटम की स्टेबिलिटी में इनमें से बहुतों का कभी-कभी योगदान होता है, कभी किसी का होता है, कभी किसी का नहीं होता। कभी कोई आता है, फॉर्म करता है, किसी दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर जाता है, इसीलिए हमें इनकी स्टडी नहीं करनी होती है। क्लियर हो गया? हाँ, आपको थोड़ा बहुत जानना होता है थोड़ा पॉजिट्रॉन के बारे में, आपके सिलेबस में है, थोड़ा सा आपको एंटी प्रोटॉन के बारे में जान लेना होता है, और हल्का सा मेजॉन भी पढ़ना होता है, थोड़ा बहुत न्यूट्रिनो भी हल्का फुल्का कभी-कभी डिस्कस करते हैं। तो ये सब चीजें आप जानेंगे जब आप न्यूक्लियर केमिस्ट्री पढ़ेंगे, तो ये सब दो तीन पार्टिकल्स आपको डिस्कस किया जाएगा, ठीक है। तो मैंने इस पेज में क्या बोला, हाँ म्यूऑन 1964 टू 2000, म्यूऑन अभी रिसेंट तक वो डिस्कवर हुआ है बहुत सारा। आगे मैंने क्या बोला इस पेज में इस तरह से लोग कि एटम को माना गया कि वो कंपोज्ड है, बना हुआ है, कंपोज्ड मतलब बना हुआ है बहुत सारे सब एटॉमिक पार्टिकल से, जिनमें से कुछ पार्टिकल्स परमानेंट हैं और कुछ क्या है, एग्जिस्ट, सम एग्जिस्ट टेम्पररली। जो टेम्पररली एग्जिस्ट करते हैं वो किसी दूसरे फॉर्म में ट्रांसफॉर्म कर जाते हैं, खुद को बदल लेते हैं। प्रक्रिया ऐसी होती है, नाभिकीय प्रक्रिया, कि ये खुद को दूसरे फॉर्म में बदल लेते हैं। उस पर अभी डिस्कशन बिल्कुल नहीं करना है, वो अपने आप में एक एरिया है, एक चैप्टर है, एक टॉपिक है, चैप्टर नहीं टॉपिक है न्यूक्लियर केमिस्ट्री, जिसको आप आगे जाकर के पढ़ोगे, ठीक है। अब मैं आता हूं, तो आपको समझ में आ गया कि क्यों इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन ही बार-बार हम एटम का मतलब समझते हैं, क्योंकि ये परमानेंटली एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। इसीलिए आप यहां पर अगले पेज में लिखेंगे कि एटम के स्ट्रक्चर को सिंपल रखने के लिए, कॉम्प्लिकेट ना हो, इससे बचने के लिए हम लोग तीन सबएटॉमिक पार्टिकल को एटम का most authentic, most common, most general subatomic particle consider कर लेते हैं और इन लोगों को इग्नोर करते हैं क्योंकि ये टेम्पररली है, एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। आ जाइए, Thus to make the picture of atom simple and lucid, मतलब एकदम एटम परमाणु का चित्र, पिक्चर एकदम सामान्य रूप से समझने के लिए only electron, proton and neutron are being considered as simplest subatomic particles. Clear है? सबसे सिंपल वाला सब एटॉमिक पार्टिकल्स हम लोग कंसीडर कर ले रहे हैं। किसको? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को। इसका बिल्कुल ये मतलब नहीं है इन तीनों को हमने कंसीडर किया सिंपलेस्ट सबएटॉमिक पार्टिकल्स। इसका बिल्कुल ये मत, मत, मतलब नहीं है कि एटम का मतलब यही तीन पार्टिकल, बिल्कुल नहीं। हाँ, क्वार्क्स 1962 में क्वार्क्स हम लोग लिखते हैं, किसी ने लिखा बिल्कुल सही है। <clears throat> चलिए आइए, तो हमने बोला कि डाल्टन्स एटॉमिक थियरी को अगर आज की मॉडर्न केमिस्ट्री के नजरिए से देखें तो इनमें से कौन-कौन सी बातें आज भी कैरी ऑन हो रही हैं। तो पहला पॉइंट, एटम इज इंडिविजिबल, आज के डेट में कैरी ऑन नहीं हो रहा। आज एटम को माना जाता है कि वो बहुत तरह के सब एटॉमिक पार्टिकल का कंट्रीब्यूशन है उसके स्टेबिलिटी में और एग्जिस्टेंस में। नेक्स्ट बातें हैं, एटम इज स्ट्रक्चरलेस। आप जानते हैं एटॉमिक स्ट्रक्चर अपने आप में चैप्टर है और समय-समय पर एटम के स्ट्रक्चर को लेके बहुत सारे मॉडल प्रपोज किए गए। एग्जैक्टली नो एनी कोई भी particular, no any particular model is perfect. Her model में कुछ कुछ खासियत है जो साइंस की तरक्की के लिए हेल्पफुल रहा। सारे मॉडल में कुछ ना कुछ पॉइंट्स रहा जो साइंस की तरक्की के लिए, डेवलपमेंट के लिए हेल्पफुल रहा, लेकिन कोई भी मॉडल अपने आप में परफेक्ट नहीं है। अलग-अलग टाइम में अलग-अलग लोग अलग-अलग तरीके से उसको समझते आए हैं और अभी भी अलग-अलग स्टैंडर्ड पर स्टूडेंट्स, टीचर्स अलग-अलग मॉडल का इस्तेमाल करते हैं। समझ में आ रही है चीजें मैं क्या बोल रहा हूं? मैंने बोला जैसे नाइन टेंथ में अगर आप होते हो, टेंथ से पहले की बातें मैं करता हूं, नाइन, चलो नाइन टेंथ से पहले एट्थ की बातें करता हूं। उस समय में सिंपली आप डाल्टन के थियरी को ही बहुत बड़ी बातें मानते हैं।
एटम इज़ इंडिविजिबल. फिर थोड़ा बहुत आप जान लेते हैं कि एटम में इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन होते हैं, दैट्स इट, उतना पे भी नहीं जाते हैं। आप जब टेंथ में आते हो तो पहली बार पढ़ते हो कि एटम में इलेक्ट्रॉन सेल में रिवॉल्व करता है। हुँ? जब इलेवन ट्वेल्थ में आते हो तो पढ़ते हो इलेक्ट्रॉन तो ऐसे गोल गोल घूमता ही नहीं है, इलेक्ट्रॉन डीलोकलाइज होता है, ठीक है, डीलोकलाइज होता है, इलेक्ट्रॉन को वेव कंसीडर कर लिया जाता है। और आगे हायर मॉडल पे जाते हो, हायर लेवल पे, हायर क्लासेस में जाते हो तो एटम का एक वेक्टर मॉडल प्रपोज हो जाता है, वेक्टर मॉडल ऑफ एटम। तो एटम के बहुत सारे मॉडल्स हैं, अलग-अलग समय पर अलग-अलग मॉडल्स आते हैं और इनमें से कोई भी मॉडल परफेक्ट नहीं है और कोई भी मॉडल पूर्ण रूप से गलत भी नहीं है। हर मॉडल में कुछ ना कुछ खास बात है। बोलोगे सर डाल्टन में क्या खास बात है? भैया डाल्टन में तो बहुत बड़ी खास बात है कि सबसे पहले उन्होंने यही बताया कि किसी मैटर का फंडामेंटल थिंग है एटम। अलग बात है कि एटम का भी कुछ फंडामेंटल थिंग है। तो डाल्टन मॉडल की भी ये खासियत अपने आप में कि एटम के बारे में बताना। थॉम्सन मॉडल की क्या खासियत है? थॉम्सन साहब याद करो, जिन्होंने प्लम पुडिंग मॉडल बताया था, तो उन्होंने पहली बार बताया कि एटम में दो चीजें हैं, दो तरह के चार्ज मौजूद हैं। उससे पहले चार्ज था नहीं, चार्ज के बारे में बातचीत नहीं होती थी। तो दो चार्ज से एटम मिलके बना है, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन। पढ़ा होगा आपने, पॉजिटिव चार्ज का स्फीयर, नेगेटिव चार्ज फैला हुआ, नाइन टेंथ में आया होगा। तो उस मॉडल की क्या खास बात थी कि एटम पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस हैं उसमें। रदरफोर्ड मॉडल आपने पढ़ा होगा, रदरफोर्ड साहब का नाभिकीय model, nuclear model of atom. तो उन्होंने पहली बार बताया कि इलेक्ट्रॉन में मोशन है, अदरवाइज जॉन थॉम्सन ने बोला इलेक्ट्रॉन रुका हुआ है। तो उनके मॉडल की यह खासियत, उन्होंने दो, दो तीन बातें बहुत जबरदस्त बताई। पहली बात, इलेक्ट्रॉन में मोशन है, हाई स्पीड मोशन है। दूसरी बात, इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से काफी दूर है, काफी दूर है, पास में नहीं है, काफी दूर है। और यहां न्यूक्लियस और काफी दूर इलेक्ट्रॉन है और ये वाला बीच का स्पेस खाली है, एम्प्टी है। ये बहुत बड़ी बात थी उनकी। और तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात कि एटम का मोस्ट ऑफ ऑल मास, अधिकांश मास न्यूक्लियस में है, नाभिक में है। तो आप रदरफोर्ड की चीजों को भी नहीं कह सकते हैं कि उन्होंने अच्छी चीजें नहीं दी, उन्होंने तो ये तीन बहुत तगड़ी बातें दी कि एटम का most of all mass nucleus में है, प्रोटॉन न्यूट्रॉन के कारण, इलेक्ट्रॉन मोशन में है, हाई स्पीड में है, एक्सट्रीमली हाई स्पीड में है, और इलेक्ट्रॉन काफी दूर है, जिसकी वजह से एटम का अधिकांश हिस्सा खाली है। उसके बाद बोर साहब में आइए। बोर साहब ने यह एक्सप्लेन किया कि ये जो आप रैंडम मोशन करते हैं ये नहीं होगा, एक ऑर्बिट मोशन उन्होंने डिफाइन किया और उन्होंने स्पेक्ट्रम बनाया। स्पेक्ट्रम बहुत फेमस रहा, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम का को सक्सेसफुली एक्सप्लेन किया जो आज भी चलता है। फिर आगे आइए, फिर अगला मॉडल आया, इलेक्ट्रॉन को वेव मान लिया गया।
बोला गया नहीं, गोल गोल राउंड में सर्कुलर मोशन नहीं होता इलेक्ट्रॉन का। तो हर लोगों का की अपनी क्रेडिबिलिटी है, हर लोगों ने अपने मॉडल में, मॉडल जो उन लोगों ने बनाया उसमें कुछ ना कुछ अच्छी चीजें डाली हैं, ठीक है। हमें जब जो यूज करना है, हर मॉडल से बोलते हैं ना कि सबसे थोड़ी थोड़ी अच्छाई ले लो, तो हम हर से कुछ कुछ अच्छाइयाँ पिक करते रहते हैं, और कोई भी मॉडल इसमें परफेक्ट नहीं है अपने आप में, इसीलिए कभी ज्यादा परेशान नहीं होना है सर किस मॉडल पर काम करें, बिल्कुल नहीं, सारे मॉडल पे काम करना है, हर मॉडल से कुछ कुछ चीजों को पिक करना है, ठीक है। चलिए, तो एटम इज स्ट्रक्चरलेस वाला पॉइंट को मैं थोड़ा सा लिखता हूं, आ जाइए यहां पे मैं लिख रहा हूं, many atomic models have been proposed to understand the structure of atom. None of any model is exactly perfect, but each and every model having some specific uses कह सकते हैं या स्पेसिफिक फीचर्स, यूजफुल फीचर्स लिख दें। हमने लिखा लोग कि बहुत सारे atomic models have been proposed, propose मतलब दिए गए हैं, to understand the structure of atom. Atom के स्ट्रक्चर को समझने के लिए बहुत सारे एटॉमिक मॉडल प्रपोज किए गए। None of them is exactly perfect, इनमें से कोई भी पूरे तरीके से परफेक्ट नहीं है, but each and every model, प्रत्येक model having some specific useful features, हर मॉडल में कुछ ना कुछ यूजफुल फीचर्स है। फीचर्स आप समझते हैं, मतलब बोलते हैं ना कि मोबाइल फोन का फीचर, इस मोबाइल फोन में ये खास बात, खास बातें, स्पेसिफिक थिंग्स, विशेष चीजें, क्लियर है, विशिष्ट चीजें आप लिख सकते हैं।
ठीक है, तो मैं इस पर एक दो लाइन में थोड़ा सा चर्चा करने वाला हूं। देखिए आइए, सबसे पहले आया कौन सा model? Dalton's atomic theory, Dalton's model, ये 1808 में। इसके बाद ध्यान से बीच में डिस्कवरी होती है इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की। आराम से सुनिएगा, बीच में डिस्कवरी है किस किस चीज की? इलेक्ट्रॉन एंड प्रोटॉन की। जैसे ही इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की डिस्कवरी होती है कि नया मॉडल बनता है थॉमसन्स एटॉमिक मॉडल। आराम से क्या बना? Thomson's atomic model. और यह मॉडल 1900 में, 1900 में दिया है। यह मॉडल है 1808 में और यह मॉडल है 1900 में। बीच में डिस्कवरी है किस चीज का? इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन का। थॉमसन साहब का यह मॉडल कहलाता है प्लम पुडिंग मॉडल, याद होगा शायद आपको, प्लम पुडिंग मॉडल। जिस मॉडल में ध्यान से, अब इसकी खास बातें मैं एक दो पॉइंट लिख देता हूं। इस मॉडल में खास बातें क्या बोली गई थी, याद करें आप। बोला गया था कि एटम एक पॉजिटिव चार्ज का स्फेयर है, atom is suppose to be a positively charged sphere, एक पॉजिटिव चार्ज का स्फेयर है। पहली बार चार्ज की बातें हुई, and negatively charged electrons, electrons and homogeneous distribution लगा देता हूं यहां पे, distribution of negatively charged electrons makes it overall neutral. नहीं, तरबूजे वाला जो मॉडल था, क्या बोलते हैं आप कि एटम ये पॉजिटिव चार्ज का स्फेयर और इसमें नेगेटिव चार्ज फैला हुआ है। जैसे तरबूजे में हम लोग वाटरमेलन में सीड्स पढ़ते हैं, बीज पढ़ते हैं कि फैला हुआ रहता है, तो इसी तरीके से इलेक्ट्रॉन इसमें फैला हुआ है और होमोजेनस मतलब बराबर एक समान रूप से, होमोजेनस मतलब बेटा एक समान रूप से, डिस्ट्रीब्यूशन मतलब आप समझते हैं बंटवारा। तो इस मॉडल की यही खासियत, ठीक है। इसमें जो इलेक्ट्रॉन बोला गया वो स्टैटिक बोला गया। इलेक्ट्रॉन क्या बोला गया? Electron is assumed to be static, नहीं, इलेक्ट्रॉन को बोला गया कि इलेक्ट्रॉन स्टैटिक है, रुका हुआ। ठीक है, ये बातें मैं मानता हूं कि इलेक्ट्रॉन रुका हुआ नहीं है, वो उस आ, मतलब इनके कॉन्सेप्ट का, थियरी का, मॉडल का एक नेगेटिव पार्ट हो गया। अगर ड्रॉबैक काउंट कराना हो तो सबसे बड़ा ड्रॉबैक यही काउंट कराओगे, हाय अल्लाह ये तूने क्या कर दिया है, करम फूटे, है? एटम को तुमने स्टैटिक कर दिया, रुका हुआ कर दिया, इलेक्ट्रॉन को इलेक्ट्रॉन रुका हुआ है क्या? तो आप उनके नेगेटिव पॉइंट को काउंट करा सकते हैं, लेकिन आप उनकी अच्छाइयों को देखें। इस मॉडल की खास बात यही है कि पहली बार एटम को ऐसा किसी ने माना कि वो दो तरीके के चार्ज से मिलके बना हुआ, पॉजिटिव और नेगेटिव। क्लियर है? और ये मॉडल आया कब? 1900, after the discovery of electron and proton. Electron का खोज, खोज डिस्कवरी खुद थॉम्सन ने किया था, जबकि प्रोटॉन के लिए गोल्डस्टीन एंड रदरफोर्ड का नाम हम लोग लेते हैं। एक के नाम क्रेडिट ऑफ डिस्कवरी है, एक के नाम क्रेडिट ऑफ थियरी है। तो खैर, तो इसकी डिस्कवरी के बाद ये मॉडल आया। इस मॉडल की खास बातें अगला मैं बता रहा हूं, ध्यान से आ जाइए। अब यहां से साइंस आगे बढ़ता है, अब नया मॉडल आता है, कौन सा? Rutherford's nuclear model of atom. अब यहां से आता है हमारा, हाँ ठीक है, चलो यही सिंबल रहने देते, रदरफोर्ड्स, नहीं ये सिंबल नहीं रख सकते ना, हम्म, हम्म, हम्म। यहाँ लिखा ना, ऐसे एरो लगा देता हूं, नहीं यहाँ पे एरो नहीं लगा सकते, ऐसे एरो लगा देता अगले पेज में, ठीक है। क्या लेते हैं अब हम लोग? Rutherford's nuclear model of atom. Doubt है तो बिल्कुल पूछिए, ठीक है। इतना सन्नाटा क्यों है भाई, कोई कुछ बोल नहीं रहा, एकदम खामोश हो। हाँ सर, पॉइजनस एंड टॉक्सिक का डिफरेंस बताइए। <laughs> Atomic Str. में भी बोलो फिर मैं बताता हूँ। पॉइजनस में मर जाओगे, टॉक्सिक में जरूरी नहीं है मरोगे। एक का L D fifty level high होता, एक का L D fifty level low होता। मजा आ रहा है सर पढ़ने में, गुड। अच्छा किसने क्या लिखा? शिवम गुप्ता, कैमरा क्वालिटी, क्या कोई प्रॉब्लम है कैमरा क्वालिटी में? पिक्चर क्लैरिटी में कोई दिक्कत है क्या? कहाँ गायब हो यार, नजर वजर आ नहीं रहे, सो हो गए क्या? सर आपके लिए एक चैलेंज है कि आप 2023 में प्योर हिंदी मीडियम का एक बैच स्टार्ट कर सकते हैं।
बिल्कुल कर सकते हैं सर। आई I mean mean, जो आप बोर्ड पर इंग्लिश में लिखते हैं वो भी हिंदी में लिखें, आप बिल्कुल लिख सकते हैं। फिर शुद्ध हिंदी में बातें करनी होगी, है? अब कार्बन का भी हिंदी ढूंढना होगा और फिर हाइब्रिडाइजेशन को संकरीकरण बोलना होगा, रेस्टोरिंग फोर्स को प्रत्यानयन बल बोलना होगा, यही होगा ना, स्पंदन बोलना होगा, आकर्षण बल, विकर्षण बल, है? टाइम को क्षण बोलना होगा। तो सुनने और झेलने के लिए आप तैयार हैं? स्टेशन की बातें होंगी तो ध्रुव सकट विश्रामालय बोला जाएगा, रिक्शा की बातें होंगी तो क्या बोलते हैं, त्रिचक्र बोला जाएगा, साइकिल की बातें होंगी तो द्विचक्र बोला जाएगा, क्रिकेट की बातें होंगी तो लंब दंड गोल पिंड भाग दर क्या होता, दौड़ पकड़ प्रतियोगिता बोला जाएगा। तैयार हैं आप लोग? ऐसा होगा तो बिल्कुल मजा आएगा। हा? लाइट को प्रकाश बोला जाएगा। थोड़ी देर बाद पागल हो जाओगे, सर नहीं नहीं झेला जाएगा हमसे। बहुत लफड़ा है सर, समझ में आ गया। देखिए, जो लोग स्टार्ट करते हैं शुरू में, मैं समझ सकता हूं कि अगर आप सीबीएसई के स्टूडेंट नहीं रहे हैं, आईसीएसई के स्टूडेंट नहीं रहे हैं, या इंग्लिश आपकी अच्छी नहीं है, तो अच्छी नहीं मतलब एवरेज, एवरेज की बातें हो रही है, तो शुरू में थोड़े वर्ड्स में दिक्कत होते हैं। बट एक, एक इसका अच्छा उपाय है, आप जो नोट्स बनाते हैं उसको शुरू में उसके जिस जिस वर्ड्स में जो दिक्कत होती है उसका ऊपर में हिंदी लिखें। यकीन मानिए एक वीक का क्लास मतलब सात आठ क्लास के बाद आप पकड़ लेंगे, क्योंकि साइंस में क्या होता है ना, कोई भी टीचर गिन चुन के ही लिमिटेड वर्ड्स इस्तेमाल करते हैं हम लोग, बहुत ज्यादा वर्ड्स इस्तेमाल नहीं करते हैं, क्योंकि हमें ये पता होता है हमें कंटेंट देना, हमें अंग्रेजी नहीं सिखानी है। Language is just, is just a way of communication. आप किसी भी भाषा में बोले, और ये हम भारतीयों में थोड़ी सी ये बुराई है, मैं बुराई इसको मानता हूं, मुझ में बोलो कि किसी में भी बोलो, हम थोड़ा सा किसी चीज को लेकर के, लैंग्वेज को लेकर के थोड़ा स्पेसिफिक होते हैं। अंग्रेजी आना मतलब एक बड़ी बातें हम लोग समझते हैं, अंग्रेजी में लिखना बोलना, यार हिंदी आना भी उतनी ही बड़ी बात है जितनी बड़ी बात अंग्रेजी आना, उर्दू आना भी उतनी ही बड़ी बात है जितनी बड़ी बात भोजपुरी आना। नहीं, ये नहीं हो सकता, भोजपुरी आना बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो लैंग्वेज का हवा जो है ना वो हमारे यहाँ थोड़ा सा है, उसको लेकर के मन में कभी कुछ नहीं रखिए, बिल्कुल नहीं रखिए, आप वो करते करते सीख जाएंगे।
हमारे यहाँ से पढ़ के स्टूडेंट्स जाते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स गाँव देहात मतलब ऐसे जगहों से आते हैं, वो शुरुआत के समय में जैसे आज आपको अंग्रेजी वाली प्रॉब्लम हो रही है तो उनको होती है, बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं, ठीक है, लेकिन वो भी ऐसे ही स्ट्रगल करते हैं आपकी तरह, इंजीनियरिंग जाते हैं, आईआईटी जाते हैं और बाद में एकदम खुलेआम धरले अंग्रेजी बोलते हैं, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होती, क्योंकि ये आदत की बात है। कोई भी भाषा कोई हंड्रेड परसेंट करेक्ट तो बोल ही नहीं सकता यार, हिंदी कोई शुद्ध बोल सकता है क्या समझने लायक? तो अंग्रेजी भी समझने लायक आप अपने आप लिखने लगोगे, अपने बोलने लगोगे, बस उसको इस्तेमाल में लाते रहो, रेगुलर यूज करो, उससे फियर नहीं करो। और अंग्रेजी किसी को आती हो तो कोई ज्यादा बड़ा नहीं समझा करो उसको, कभी नहीं यार। हमें जो आता है वो अपने आप में यूनिक है, उसे जो आता है वो अपने आप में यूनिक है। बहुत सारे कंट्री अंग्रेजी को लेके बिल्कुल स्पेसिफिक नहीं, चाइना वालों का कोई प्रोडक्ट देखो अंग्रेजी में कुछ नहीं लिखा रहेगा, वो अपनी भाषा को, चाइनीज लैंग्वेज को वो प्रमोट करते हैं हमेशा। फ्रांस वालों का कुछ देख लो, जितना ब्यूटी प्रोडक्ट आता है फ्रांस वालों, सबसे ज्यादा वर्ल्ड वाइड क्या है, फ्रांस का ही ब्यूटी प्रोडक्ट आता है। लॉरियल कंपनी जैसी ऐसी बहुत सारी कंपनियाँ हैं जो फ्रांस की हैं और अपना ब्यूटी प्रोडक्ट ऐसा बनाती हैं, और इंडिया में सबसे ज्यादा वो सेल होती है। आप उनमें देखोगे कहीं हिंदी में कुछ लिखा नहीं रहेगा, सब फ्रेंच लैंग्वेज में लिखा रहता है। समझ रहे हो मेरी बात? तो बहुत सारे कंट्री हैं जो अपनी भाषा को कंटिन्यू करते हैं, वो नहीं ऑप्ट करना चाहते दूसरे का भाषा। हम लोगों के यहाँ वो तो अंग्रेज आ गए कि हम लोगों के ऊपर एक लाद दिया गया और हम लोग अब मार्केट, इंडिया अपने आप में क्या है, एक बड़ा मार्केट, इसीलिए हमें अंग्रेजी आनी थोड़ा सा हमारे लिए इंपॉर्टेंट होता है। आप समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ? इंडिया अपने आप में एक बहुत बड़ा मार्केट है, पूरे वर्ल्ड के लिए इंडिया बहुत बड़ा मार्केट है ड्यू टू आवर पॉपुलेशन. हमारे पास टैलेंट है, सब कुछ है, इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है, तो हमारे लोग दूसरे जगह जाते हैं, तो हमें इसलिए अंग्रेजी आनी चाहिए। बस वही एक पॉइंट है, क्योंकि हम दूसरों का बाजार है, अदरवाइज बाकी कोई अंग्रेजी का यहाँ यूज नहीं है। और इसी वजह से ये कॉपी होते रहा है, मतलब हर लोग अंग्रेजी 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 आ रहे हैं, क्योंकि सबको लगता है कि जब जॉब लगेगा, बाहर की कंपनियाँ ये हैं वो हैं, तो एक कॉमन लैंग्वेज जो पूरे वर्ल्ड वाइड करीब करीब चलती हो तो दैट इज इंग्लिश, इसीलिए इंग्लिश, बाकी कोई और हवा नहीं है, कोई इस पर ज्यादा ध्यान नहीं देना। आप उसी लिमिटेड वर्ड्स का देखिए मैं कैसे कर रहा हूँ, हिंदी लिख रहा हूँ, तो आप अपने नोट्स में थोड़ा दो ज्यादा हिंदी लिखेंगे, चार्ज स्फेयर होगा, ई छूट गया, या स्फेयर के ऊपर गोला लिख लेंगे, चार्ज के ऊपर आवेशित लिख लेंगे, समझ रहे ना, पॉजिटिव के ऊपर धनात्मक लिख लेंगे, एटम के ऊपर परमाणु लिख लेंगे, सपोज्ड के ऊपर माना गया लिख लेंगे। और इसके लिए थोड़ा डिक्शनरी आप देख सकते हैं, गूगल थोड़ा कर सकते हैं। क्लियर है? तो ज्यादा टेंशन नहीं लेना इंग्लिश का दोस्त, आ जाइए। तो Rutherford nuclear model of atom 1909, हाँ ये बताना जरूरी है ये किस चीज की डिस्कवरी के बाद आया।
ये आया, बीच में है डिस्कवरी ऑफ न्यूक्लियस। क्या है बीच में? न्यूक्लियस की डिस्कवरी होती है 1902 में। तब ये मॉडल आता है 1909 में। क्लियर हो गया? अच्छे से देखिए। सर रदरफोर्ड रो रहा है। अच्छा अच्छा, अच्छा, कंप्लीट नहीं लिखा था मैंने। चला जा, ध्यान दे। Syed Ijaz Yusuf Jal, great respect from Pakistan. अरे नमस्कार भाई साहब, थैंक यू। चला जा। तो यहाँ पे हमने बोला कि इस मॉडल के बाद, मतलब कौन सा मॉडल, ये जो इनका थॉमसन्स का एटॉमिक मॉडल आया, इस मॉडल के बाद, ठीक है, डिस्कवरी ऑफ न्यूक्लियस 1902, मॉडल कब आया था? 1900, 1902, उस मॉडल के बाद Rutherford's nuclear model of atom, इसके बाद 1909 में, ये भी रदरफोर्ड ने ही डिस्कवरी का, न्यूक्लियस का डिस्कवरी करा था। आपको याद होगा अल्फा स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट नाइन टेंथ में आपने पढ़ा होगा, अल्फा की किरणें जब विकिरित होती हैं अलग-अलग दिशा में, लो हिंदी समझ ले, ठीक है, तो अल्फा स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट जो गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट था, सोने की पत्थर पर की गई प्रयोग, किया गया प्रयोग, उसी से जो न्यूक्लियस का डिस्कवरी हुआ था। अब आइए इनके मॉडल में क्या था। इनके मॉडल में दो तीन बातें बोली गई। बीच में न्यूक्लियस है, इसको क्या बोला गया? न्यूक्लियस। आराम से सीखिएगा। ये पूरा का पूरा क्या है? एटम। पॉइंट वाइज देखते जाइए। ये जो न्यूक्लियस है इसका एक रेडियस निकाला गया, रेडियस ऑफ न्यूक्लियस पहली बार मेजर किया गया 10 to the power minus fifteen metre. Nucleus का radius 10 to the power minus fifteen metre. और रेडियस ऑफ एटम निकाला गया, और रेडियस ऑफ एटम मतलब परमाणु की त्रिज्या 10 to the power minus ten metre, जिसको एंगस्ट्रॉम बोलते हैं आप, मैं आगे फिर से लिखूंगा। तो इनके मॉडल की खासियत में जो अच्छी चीजें इसमें आ गई वो आ गई क्या, पहली बार किसी ने न्यूक्लियस और एटम के डायमेंशन, डायमेंशन आप समझते हैं मतलब माप, मेजरमेंट के बारे में बातचीत हुई। इससे पहले कभी एटम और न्यूक्लियस के डायमेंशन के बारे में कोई किसी तरीके की बातचीत नहीं हुई।
क्लियर है बातें? पहले साइंटिस्ट रहे जिनको यह क्रेडिट जाता है कि उन्होंने न्यूक्लियर डायमेंशन के बारे में कोई बातचीत करी, क्योंकि इससे पहले न्यूक्लियस भैया था ही नहीं और एटम का भी अजीबो गरीब स्ट्रक्चर था, प्लम पुडिंग मॉडल, वो तरबूजे वाला मॉडल। तो इससे पहले कोई एटम के डायमेंशन का मेजरमेंट नहीं था। तो आप कह सकते हैं first atomic model which propose क्या, डायमेंशंस ऑफ एटम्स। ध्यान से, atom and nucleus. First model which proposed dimensions. Dimension समझते हैं ना, मतलब वीमा, वीमा मतलब मेजरमेंट, माप, एटम एंड न्यूक्लियस। आराम से आइए, इनके मॉडल में आपको तीन चार चीजें देखनी समझनी है। अगला पॉइंट, इन्होंने बोला कि इलेक्ट्रॉन काफी दूर है। इलेक्ट्रॉन क्या है? काफी दूर। कहां से? न्यूक्लियस से। ये न्यूक्लियस हो गया, प्लस चार्ज लिख देता हूं, ठीक से देख लो, यहां पे प्लस चार्ज हमने दिखा दिया। क्लियर है? तो इन्होंने बोला कि इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से काफी दूर है। ध्यान से पॉइंट वाइज लिखते हैं यहां पे, electron moves randomly with extremely large speed. आराम से सीखिएगा, बिल्कुल नहीं हड़बड़ाना। Extremely large speed and separated very largely from the nucleus. That is, most of the part, most of the part of atom is empty. इन्होंने बोला कि परमाणु का अधिकांश हिस्सा क्या है? खाली। इन्होंने बोला कि इलेक्ट्रॉन जो है वो रैंडम मोशन में है, मतलब अलग-अलग दिशा में, रैंडम मोशन, जिसको हिंदी में बोलते हो शायद यादृच्छिक गति, ले पर हिंदी, रैंडम मोशन में, उसका कोई प्रॉपर मोशन नहीं, लेकिन हाँ मोशन है। तो दो तीन बातें क्या क्या, random motion, दूसरा पॉइंट क्या बोला गया? Very large speed, very large speed. और तीसरी बातें क्या बोली गई? Largely separated from nucleus. Point को समझिए, लार्जली सेपरेटेड फ्रॉम न्यूक्लियस, ये तीन बातें लिखी गई है यहाँ पे। देखो मैंने लिखा है यहाँ, electron moves randomly, electron moves randomly with extremely large speed, बहुत ही ज्यादा तेज गति से, एंड सेपरेटेड, और बहुत ही ज्यादा दूर है, अलग है, किस चीज से? फ्रॉम द न्यूक्लियस, न्यूक्लियस से काफी दूर है। ये यहाँ से भी पता चलता है कि कितना दूर है, क्योंकि इस न्यूक्लियस की त्रिज्या है ten to the power minus fifteen metre और एटम का रेडियस है ten to the power minus ten metre. तो इन दोनों को जरा देखिए कितना ज्यादा का अंतर है, ten to the power five times नहीं है। तो न्यूक्लियस से इलेक्ट्रॉन बहुत ज्यादा दूर पर है और परमाणु का यह अधिकांश हिस्सा इस तरीके से क्या है, most of the part of atom is empty. ठीक है, रैंडम स्पीड में है, यत्र तत्र इधर उधर घूम रहा है और बहुत लार्ज स्पीड से घूम रहा है। तीन पॉइंट हमने बोला, क्या क्या पॉइंट बोला ध्यान से देखो, रैंडम मोशन, यादृच्छिक गति, वेरी लार्ज स्पीड और लार्जली सेपरेटेड फ्रॉम न्यूक्लियस। किस मॉडल की खासियत आप देख रहे हैं? रदरफोर्ड्स का nuclear model of atom. Rutherford's nuclear model छूट गया है यहाँ यार, यहाँ मॉडल छूट गया है, मॉडल डाल देता हूं बीच में, न्यूक्लियर मॉडल ऑफ एटम। ठीक है, Rutherford's nuclear model of atom. तो क्लियर हो गई बातें। इनके मॉडल की खास बात, पहला ये साइंटिस्ट ये रहे जिन्होंने सबसे पहला मॉडल रहा जिसने प्रपोज किया डायमेंशन किसका, एटम का और न्यूक्लियस का। इलेक्ट्रॉन को मोशन में बताया, लार्ज स्पीड में बताया और न्यूक्लियस से काफी सेपरेटेड है ये बताया। और एक पॉइंट हमने बोला इनके मॉडल में, वो भी बातें आपको बोलनी पड़ेंगी। Most of the mass of atom is concentrated inside the nucleus. हालाँकि इसको कैलकुलेट करके आराम से आगे जाने पर हम दिखा लेंगे, बट अभी आप रफली ऐसे समझ जाए, समझ जाएँगे आप, कोई बड़ी बात नहीं है। जैसे ये अगर आपका एटम है, ये यहाँ न्यूक्लियस है, तो आप यहाँ प्रोटॉन और न्यूट्रॉन बोलते हो। मेरी बात को सुनोगे अच्छे से, ध्यान से, मैं बस एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि ये बातें क्यों बोलते हैं आप, बाकी आपको पता है।
ठीक से। हालांकि ये कॉन्सेप्ट है रदरफोर्ड का 1909 का, मैंने बोला ये कॉन्सेप्ट रदरफोर्ड का 1909 का, और ये जो न्यूट्रॉन है ना भाई साहब, ये न्यूट्रॉन काफी बाद में आया। रदरफोर्ड को ये नहीं पता था कि अंदर में न्यूट्रॉन है, उन्हें पता था कि सिर्फ प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन तो पता नहीं था, लेकिन मास तो कैलकुलेट कर ही सकते हैं ना। तो न्यूट्रॉन जो पता नहीं था, अब वो मास कैलकुलेट कर रहे हैं, तो उनको हमेशा ये फील आता था, भैया जब प्रोटॉन है अंदर तो प्रोटॉन का जो मास है वही न्यूक्लियस का मास होना चाहिए, बट हमेशा उसका मास या तो डबल हो जा रहा था न्यूक्लियस का या डबल से ज्यादा। कैसे समझते हैं आप? मान लीजिए अगर आपने लिखा सोडियम ग्यारह तेईस ट्वेंटी थ्री, तो इसके पास इलेक्ट्रॉन है ग्यारह, प्रोटॉन है ग्यारह और न्यूट्रॉन है बारह। इतना तो समझ रहे हो बेटा, अच्छे से आजा, ध्यान दे। तो आप ये भी जानते हैं कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का मास क्या होता है, लगभग बराबर। तो समझो कि अगर बराबर होता है तो बारह न्यूट्रॉन और ग्यारह प्रोटॉन दोनों का मास करीब करीब बराबर हुआ, हुआ ना। तो इतने का मास आपके इलेक्ट्रॉन के मास से बहुत ज्यादा है, है ना। तो आप सोच रहे हैं पहले क्या, अभी न्यूट्रॉन की डिस्कवरी नहीं हुई है, तो रदरफोर्ड को क्या फील हो रहा है कि इसके अंदर सिर्फ ग्यारह प्रोटॉन है, तो ग्यारह प्रोटॉन का जो मास होगा वही मास इसका होना चाहिए, लेकिन मास तो डबल है। एक्चुअली न्यूट्रॉन की डिस्कवरी हुई नहीं है, खोज हुआ नहीं है, तो मास तो दोस्त डबल है। यही वो मिस कर रहे हैं और उनको पता नहीं चला न्यूट्रॉन का। तो वो यूनिवर्सिटी लेक्चरर थे, क्यूरी ब्रदर्स उनके स्टूडेंट रहे हैं। क्यूरी, आपने क्यूरी का नाम सुना होगा, तो क्यूरी उनके स्टूडेंट रहे हैं, और चैडविक का भी आपने सुना होगा, चैडविक भी उनके स्टूडेंट रहे हैं। अपने यूनिवर्सिटी लेक्चरर में वो अपने स्टूडेंट को बताते हैं कि भैया जब हम मास कैलकुलेट कर रहे हैं तो कुछ मिस हो रहा है, तो तुम लोग इसको खोजो, ढूंढो क्या है, क्या मिस हो रहा है, समझ रहे ना। तो क्यूरी उन दिनों बहुत लेक्चर्स मिस करते थे, एक्सपेरिमेंट्स वगैरह में बिजी रहते थे। चैडविक उन दिनों उनके लेक्चर को काफी सिंसियरली समझ रहे थे, और चैडविक ने इनकी इन बातों को, टीचर ने जो बोला कि कुछ मिसिंग हो रहा है यार, कुछ तो मिस कर रहा है, क्योंकि हम जितना कैलकुलेट कर रहे हैं तो उसके हिसाब से मास इतना होना चाहिए, लेकिन मास डबल है तो कुछ मिस कर रहा है। तो चैडविक ने उनके इन चीजों को आगे बढ़ाया, रदरफोर्ड ने भी उसमें एक्सपेरिमेंट में पूरा योगदान करा, और चैडविक साहब ने ढूंढ के निकाल डाला आगे क्या, न्यूट्रॉन। काफी बाद में, ये 1920 की बातें हैं जो मैं कहानी कह रहा था, 1920 के दिनों में ये बातें रदरफोर्ड ने कही उनको कि लग रहा है कि कुछ मिस कर रहा है, और 1932 में आके उन्होंने न्यूट्रॉन ढूंढा 12 इयर्स बाद। हालांकि रदरफोर्ड लिखते हैं ऐसा कि अगर क्यूरी उन दिनों सिंसियर होते क्लासरूम में, अटेंड करते लगातार, तो शायद क्यूरी को इस चीज के लिए एक नोबेल प्राइज और मिलता, और चीजों के लिए मिला हुआ है, इसके लिए भी नोबेल प्राइज मिलता, जो नोबेल प्राइज किसको मिल गया, चैडविक को।
बड़ी इंटरेस्टिंग बात। साइंस की भी अपनी कहानी है, जैसे हमारे नेताजी लोगों की अपनी कहानी होती है, साइंस की भी अपनी कहानी होती है, बहुत सारी बातें ऐसी होती है, ठीक है। चलिए आइए, तो बातें करता हूं मैं। क्यों ऐसा बोला गया कि एटम का मोस्ट ऑफ द मास, परमाणु का अधिकांश मास न्यूक्लियस में, नाभिक में ही केंद्रित है। क्यों? वो इसलिए बोला गया क्योंकि न्यूक्लियस में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है एक्चुअली, और प्रोटॉन न्यूट्रॉन इलेक्ट्रॉन से काफी भारी होता है, आपने पढ़ा होगा, काफी भारी होता है। एक एक प्रोटॉन आपने पढ़ा होगा इलेक्ट्रॉन से 1836 टाइम्स, 1836 गुना भारी होता है। तो सोचो ये एक प्रोटॉन एक इलेक्ट्रॉन से इतना गुना भारी होता है और ये इतना प्रोटॉन न्यूट्रॉन है, तो बहुत ज्यादा भारी हुआ ना। इसी वजह से अपन ये बोलते हैं कि एटम का अधिकांश मास न्यूक्लियस, नाभिक में ही केंद्रित है। बाकी इसको आप समझ रहे हैं और आगे मैं कैलकुलेट करके इसको दिखाऊंगा भी, ठीक है। जब एटम के बारे में थोड़ा सा अच्छे से जानेंगे तो यहाँ पे दिखाएंगे भाई हम लोग मॉडल की कुछ कुछ खास बातें समझते हैं। गोल्डस्टीन का क्या कंट्रीब्यूशन है? गोल्डस्टीन का एटम की डिस्कवरी में, एटम के स्ट्रक्चर के वैल्यूएशन में कुछ वैसा नहीं है। प्रोटॉन की जो डिस्कवरी है उसका थियरी थियराइज्ड बाय प्रोटॉन में कंसीडर किया जाता है गोल्डस्टीन, ठीक है। इसीलिए नाइन टेंथ में लोग गोल्डस्टीन पढ़ा ही देते हैं कि गोल्डस्टीन ने डिस्कवर किया। आ जाइए, तो रदरफोर्ड के मॉडल की खास बातें क्या क्या। पहला मॉडल जिसने एटम का डायमेंशन प्रपोज किया, बताया, और न्यूक्लियस का डायमेंशन बताया। पहला मॉडल जिसने बताया कि इलेक्ट्रॉन मूव करता है एक्सट्रीमली लार्ज स्पीड के साथ रैंडमली और एक सेपरेटेड है लार्जली न्यूक्लियस से, और एटम का अधिकांश हिस्सा खाली है और परमाणु का अधिकांश मास कंसंट्रेटेड है न्यूक्लियस में, ठीक है। कंसंट्रेटेड मतलब केंद्रित, मोस्ट ऑफ द मास मतलब अधिकांश, अधिकांश मास या द्रव्यमान जो भी बोल लेते हो वो न्यूक्लियस के अंदर है, ठीक है। तो ये था हमारा रदरफोर्ड का न्यूक्लियर मॉडल। कहानी आगे बढ़ती है, नया मॉडल प्रपोज होता है बोर्स एटॉमिक मॉडल। क्या प्रपोज होता है? Bohr's atomic model. बहुत तेज तर्रार साइंटिस्ट माने जाते थे बोर साहब। Bohr's atomic model 1913, 1913, bore साहब को भी नोबेल प्राइज मिला हुआ है, लेकिन इनके इस थियरी के लिए नहीं, रेडियो एक्टिविटी के लिए मिला है, रेडियो सक्रियता के क्षेत्र में काम करने के लिए मिला हुआ है, इस चीज के लिए नहीं। और रदरफोर्ड को जो मिला है, रदरफोर्ड को नोबेल प्राइज, रदरफोर्ड है ना, हाँ, रदरफोर्ड को नोबेल प्राइज मिला हुआ है, बिल्कुल मिला हुआ है। शायद इनको भी रेडियो एक्टिविटी के लिए मिला है, एक बार देखना पड़ेगा मुझे, लेकिन इस चीज के लिए नहीं, मतलब प्रोटॉन के डिस्कवरी के लिए नहीं, न्यूक्लियस के डिस्कवरी के लिए नहीं, ठीक है ना। आ जाइए, तो बोर्स एटॉमिक मॉडल पहला मॉडल है ये। इस मॉडल में क्या किया जाता है, circular motion of electron, circular, इस मॉडल की खास बात, motion of electron has been introduced, ठीक है। इलेक्ट्रॉन का कैसा मोशन, सर्कुलर मोशन इंट्रोड्यूस किया गया, किनके द्वारा, बोर के द्वारा। ईयर क्या लिखा हमने, 1913, 1913। आगे आ जाइए पॉइंट, कैलकुलेशन, इनकी जो खास बातें हैं, calculations of electronic speed, orbit radius and orbit energy were done first time. पहली बार ऐसा हुआ कि किसी चीज का मैथमेटिकल कैलकुलेशन हुआ। किन चीजों का मैथमेटिकल कैलकुलेशन? तो इलेक्ट्रॉन की स्पीड का, ऑर्बिट के रेडियस का, ऑर्बिट के एनर्जी का। आगे पढ़ेंगे ये सब, आगे मैं डिस्कस करूंगा, ये सब बहुत अच्छे से आगे आएगा, एक रफली मैं समझा रहा हूं अभी आपको, ठीक है। पहली बार ऐसा हुआ कि बोला गया कि इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के चारों ओर अलग-अलग कक्षाओं में घूम रहा है। आप समझ पा रहे होंगे, ये अलग-अलग कक्षाएं हैं, सेल है, या इसको हम और अच्छे से बना दें तो इसको ऐसे बना सकते हैं आप। ये न्यूक्लियस ले लो, ठीक है, अलग-अलग पेन का कलर मैं इस्तेमाल करता हूं। ये पहला सेल ले लो के, ये दूसरा सेल ले लो एल, ये तीसरा सेल ले लो एम, ये चौथा सेल ले लो एन। आप समझ रहे हैं ना, के से बड़ा है एल का रेडियस, क्लियर हो गया। जो रेडियस है वो के से बड़ा है किसका, एल का साइज, एल से बड़ा है किसका, एम का साइज, एम से बड़ा है किसका, एन का साइज। तो इतना ना बना के इसी को आप शॉर्ट में ऐसे बनाते रहते हो।
ऐसे बनाते रहते हो, आधा करके। इसी को आप ऐसे लिखते हो के एल एम एन। सारे ऑर्बिट अलग अलग प्लेन में है, एक प्लेन में कोई नहीं है, समझ रहे हो ना। जैसे ये के सेल है तो एल सेल ये है, एम सेल बड़ा है और ऐसे है, एन सेल और बड़ा है और ऐसे है, समझ रहे हो। जैसे प्लैनेट्स के बारे में आप देखते हो। तो ये मॉडल पहली बार ऐसा बोला गया कि इसी में इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन है इसमें, और वो सर्कुलर मोशन में है। इलेक्ट्रॉन किसमें? सर्कुलर मोशन में। बहुत सारे कैलकुलेशंस किया, किए गए, जैसे रेडियस, बेटा ब्लॉक कर दिए जाओगे, तुम्हारा पर्सनल काम है किसी से कुछ तो वो अपना पर्सनली डील करो, यहाँ पे नहीं कि ये का कॉल करो वो मैं हटा रहा हूँ तुम ब्लॉक कर, परमानेंट ब्लॉक कर रहा हूँ। चलो, तो मैंने बोला ये पहले साइंटिस्ट रहे जिन्होंने इस चीज के लिए फॉर्मूला बनाया। इसमें क्या radius formula, radius of orbit, इसका कैलकुलेशन किया गया, एनर्जी ऑफ ऑर्बिट इसका कैलकुलेशन किया गया, angular momentum of orbit L, angular momentum बोलते हैं, ये सब कैलकुलेट किया गया, इलेक्ट्रॉनिक स्पीड we, ये कैलकुलेट किया गया। तो ऐसे बहुत सारे कैलकुलेशंस रहे, अभी नहीं जानना है, बस एक रफली थोड़ा सा हमने आइडिया दिया कि इस मॉडल की खासियत क्या रही कि इन्होंने ये रैंडम मोशन का कॉन्सेप्ट खत्म किया। वो आपने नाइन टेंथ में पढ़ा होगा, अभी उधर मैं जा भी नहीं रहा हूं। रैंडम मोशन का कॉन्सेप्ट खत्म किया और इन्होंने इंट्रोड्यूस किया सर्कुलर मोशन कि लगातार इलेक्ट्रॉन एक ऑर्बिट में ही कंटिन्यूअसली रिवॉल्व करता है और एक सर्टेन एनर्जी के साथ, एक सर्टेन रेडियस के साथ, एक सर्टेन स्पीड के साथ, एक सर्टेन एंगुलर मोमेंटम के साथ, और इन सब चीजों का कैलकुलेशन आगे पढ़ना होता है। ठीक है, ये इस मॉडल की खासियत। हाँ, इस मॉडल की जो सबसे बड़ी खासियत होती है वो होती है हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम का सक्सेसफुल एक्सप्लेनेशन। वो भी अभी आप नहीं समझेंगे, आगे समझेंगे। क्लियर है? यहां पे बस मैं इतना लिख देता हूं, biggest merit of Bohr's model is successful explanation. अभी बस ये याद रखना, कोई पूछे successful explanation of hydrogen spectrum, कोई पूछे कि इनके मॉडल की सबसे बड़ी खास बात क्या है, तो हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम का सक्सेसफुल एक्सप्लेनेशन, यही इनके मॉडल की सबसे बड़ी खास बात है। अब ये क्या होता है ये आज के इस इंट्रोडक्शन लेक्चर में नहीं, आगे के लेक्चर में आप सीखेंगे। ठीक है, अब बातें यहीं पे खत्म नहीं होती है, बोर मॉडल के बाद और आगे समय आगे बढ़ता है और हम लोग नया मॉडल इंट्रोड्यूस करते हैं, क्वांटम मैकेनिकल कॉन्सेप्ट।
क्वांटम मैकेनिकल कॉन्सेप्ट हम लोग यहाँ तक पढ़ते हैं, या वेव मैकेनिकल मॉडल भी बोलते हैं आप इसको। आपको नाइन टेंथ में आपने एसपीडीएफ सुना होगा, थोड़ा बहुत, वो इसी मॉडल का पार्ट है, ठीक है। तो इसको तो बहुत डिटेल में हमें करना है, लेकिन अभी शॉर्ट में दो तीन पॉइंट। और हाँ, कब? 1925 26, 1925 26 में दो तीन खास बातें बस। क्या? Electrons are assumed to be delocalized around nucleus in three dimensional space. आराम से सीखिएगा, और अगर आपको दिक्कतें आएँगी तो आप बोलोगे, मैं फिर से एक्सप्लेन कर दूँगा। Three dimensional space without following, without following any circular path. मतलब ये साफ साफ बोर साहब के मुँह पर क्लियर है। मैंने बोला, इन्होंने बोला है कि इलेक्ट्रॉन्स आर अज्यूम्ड, अज्यूम्ड माना गया, electrons are assumed to be delocalized, delocalized हो जाना, जैसे मॉस्क्यूटो का मोशन, मच्छर का मोशन, ना लीनियर मोशन है ना सर्कुलर मोशन है, वो डीलोकलाइज हो जाता है। मतलब लाइट बल्ब के आसपास कोई फ्लाइज, कोई कीट पतंग डीलोकलाइज करता, वो बल्ब के इर्द गिर्द इर्द गिर्द इधर उधर आता जाता और कभी-कभी बहुत दूर चला जाता, फिर पास आ जाता। तो इनका कहना है इलेक्ट्रॉन एटम में इसी तरीके से न्यूक्लियस के चारों तरफ सारे दिशाओं में X Y Z three dimension सारे दिशाओं में डीलोकलाइज हो जाता है, एक तरह से खो जाता है स्पेस में। क्लियर है? बस वही दिमाग में भी बहुत ज्यादा नहीं लाना, पहला लेक्चर तो कितना आप सोच सकते हो, आप फाउंडेशन कोर्स है आपका। तो क्या होता है, डीलोकलाइज हो जाता, वो खो जाता है एक तरीके से। जैसे आप दिमाग में वही चलाओगे, चलाओगे कि फ्लाइज कैसे, कीट पतंग जो आप बोलते हो जिसको फतंगा वगैरह कुछ बोलते हो ना, मच्छर मक्खी वगैरह, बल्ब के चारों ओर कैसे डिलोकलाइज करता, और कभी-कभी बहुत दूर जाता फिर पास आता, लेकिन ज्यादातर समय वहीं पर गुजरेगा, वहीं मरेगा वो, लेकिन वहीं पर रहेगा वो। ठीक है, तो हमने वही बोला कि इलेक्ट्रॉन को इस थियरी में माना गया कि वो डिलोकलाइज कर जाता है चारों ओर। किसके चारों ओर? न्यूक्लियस, नाभिक के चारों ओर खो गया इन थ्री डायमेंशनल स्पेस, मतलब सभी दिशाओं में। थ्री डायमेंशनल स्पेस का मतलब हुआ सभी दिशाओं में।
अब हिंदी में बोलोगे बोलने के लिए तो बोलूँगा मैं अग्नि कोण, ईशान कोण, वायव्य कोण, ऐसे बोलना पड़ेगा, फिर बोलोगे कि सर सही है, ऐसे ही अंग्रेजी ही सही है सभी दिशाओं में। In three dimensional space without, बिना फॉलो किए, फॉलो करना मतलब समझते हो, एनी सर्कुलर पाथ, मतलब ये कहते हैं कि बिना सर्कुलर पाथ को फॉलो किए ये डिलोकलाइज होता है। ये नया कॉन्सेप्ट। इलेक्ट्रॉन, ये देखिए इलेक्ट्रॉन डिलोकलाइज हो रहा अलग अलग जगह पे, समझ रहे हैं ना। हाँ, वो ज्यादातर समय किसी निश्चित एरिया में रहता है, जैसे बल्ब के आसपास ही ज्यादातर अपना टाइम गुजारेगा, लेकिन वो बहुत दूर तक जा सकता है, समझ रहे हैं। यही चीज हुआ, कभी-कभी वो बहुत दूर तक चले जाएगा, लेकिन वो अपना ज्यादातर टाइम एकदम निश्चित एरिया में गुजारेगा, अगल बगल में, समझे अच्छे से। तो इसी को अब यहां पे ये ऑर्बिट नहीं, इसी क्षेत्र को बोला गया सब ऑर्बिट। क्या बोला गया? सब ऑर्बिट या ऑर्बिटल। तो एक नया मामला आता है सब ऑर्बिट या ऑर्बिटल का, मतलब इनके कॉन्सेप्ट के हिसाब से बोला गया that is electron remains in, रहता है कहां पे, या ऐसे लिखो और अच्छे से लिख देता हूं, that is orbital is the actual house of electron. और अच्छे से मैंने लिख दिया। इनका कहना है कि ऑर्बिटल वास्तविक घर है, अपना घर है, actual house of electron. Orbital electron का अपना घर है। ये ऑर्बिटल क्या हुआ? वही न्यूक्लियस के बल्ब के चारों ओर वाला वही स्पेस जहां पर उस कीट को अपनी जिंदगी गुजार के खत्म कर देनी है। तो न्यूक्लियस के चारों ओर का स्पेस जहां पर इलेक्ट्रॉन इधर उधर इधर उधर भागते रहेगा, दिस इज कॉल्ड ऑर्बिटल। अब नया चीज आ गया। पहले क्या था? ऑर्बिट। उसमें क्या था? बोर साहब ने बोला था इलेक्ट्रॉन गोल गोल सर्कुलर मोशन में घूमेगा, ठीक है। तो इसमें हाँ बिल्कुल, तब सर एटम का साइज वेरी करेगा, बिल्कुल एटम के साइज पर तो एकदम सवाल या निशान खड़ा हो गया। इसीलिए ऋतिक बहुत अच्छा सवाल बेटा आपने पूछा, इसीलिए एटम का एग्जैक्ट साइज आप निकाल ही नहीं सकते, जबकि बोर साहब के मामले में निकाल सकते हैं, लेकिन इलेक्ट्रॉन तो राउंड सर्कुलर मोशन में है नहीं। इन्होंने बोला इलेक्ट्रॉन डिलोकलाइज करेगा, इसीलिए इसी थियरी के हिसाब से, चलो आपने लिखा है तो मैं बोला है तो मैं बोल ही देता हूं, that's why exact size of atom can not be determined. Clear हो गया? इसीलिए मैं बोलता हूं बेटा डाउट पूछा कर और बोला कर, डिस्कस किया कर। That's why exact size of atom can not be determined. तो फिर साइज कैसे निकलेगा वो अभी का मामला नहीं है, लेकिन हाँ अभी का यह मामला जरूर है कि हमने ये जरूर क्लियर कर दिया कि एटम का एग्जैक्ट साइज आप नहीं बता सकते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉन माइनस इंफिनिटी से प्लस इंफिनिटी मतलब इंफिनिटी तक जाता है। जैसे आप क्या ये बता सकते हो कि उस बल्ब से कितनी दूर तक वो मच्छर, वो फ्लाइज उड़ के जा सकता है? नहीं।
आपसे बोलूँगा तो आप बोलोगे कि कभी-कभी तो देखने जाओ तो वो दिखता भी नहीं है, इसका मतलब खो गया, इन्फिनिटी पर चला गया। आप बोलोगे, पक्का बोलोगे। तो वही हाल है इलेक्ट्रॉन का। इलेक्ट्रॉन का जब पिक्चर लोगे तो कभी-कभी वो काफी नजदीक दिखेगा, कभी-कभी पिक्चर में इन्फिनाइट मतलब बहुत दूर दिखेगा, दिखेगा ही नहीं। हाँ, वो ज्यादातर समय अपना एक निश्चित एरिया में गुजारता है और उसी एरिया को बोला गया अब सब ऑर्बिट या ऑर्बिटल। तो इलेक्ट्रॉन का वास्तविक घर कौन है? ऑर्बिटल। तो इस कॉन्सेप्ट में क्या इंट्रोड्यूस किया गया कि इलेक्ट्रॉन को मान लिया गया कि वो खो जाता है न्यूक्लियस के चारों ओर स्पेस में, स्पेस में, अंतरिक्ष में, बिना फॉलो किए किस पाथ को, सर्कुलर पाथ को, और इस खो जाने को वेव नेचर मान लिया जाता है, तरंग का नेचर। फिर से रिपीट कर रहा हूं, ये जो खो गया है इसको वेव नेचर कंसीडर कर लिया जाता। क्यों कर लिया जाता ये सब बाद की बातें, अभी बस मैं हर मॉडल का एक मेरिट लिख रहा हूं, मेरिट लिख रहा हूं, ठीक है। तो मैं अगले पेज में लिख देता हूं, further this delocalization is mathematically sketched, is mathematically sketched, sketch मतलब या drawn in terms of wave function. अब यही सब चीजें आपको यहां पे नाइन टेन से अलग बिल्कुल इस जगह पर आकर के ये चीजें आपको सीखनी होंगी। हमने लिखा फर्दर मतलब आगे, अब आगे, अब आगे क्या, दिस डिलोकलाइजेशन, ये जो खो जाना है, इज मैथमेटिकली स्केच्ड, मतलब गणितीय रूप से स्केच किया जाना मतलब समझा जाना। अब गणितीय रूप से समझा जाता है इसको वेव के रूप में, तरंग के रूप में। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट हमने बोल दिया। तो आते आते अब इलेक्ट्रॉन को वेव समझा जा रहा है, इलेक्ट्रॉन को अब तरंग समझा जा रहा है। किस मॉडल से? ये जो आपने लास्ट वाला मॉडल क्वांटम मैकेनिकल मॉडल या वेव मैकेनिकल मॉडल पढ़ा, इसकी एक झलक सिर्फ आपने देखी। यहां पे भी कहानी नहीं रुकती है। अब हमारे सिलेबस में जो नहीं है वहां से आगे एक हो जाता है वेक्टर मॉडल ऑफ एटम, जो हमें नहीं पढ़ना है, एटम का वेक्टर मॉडल। तो बहुत सारे मॉडल प्रपोज किए गए हैं, यही मैं आपको समझा रहा था। इस पेज पे आ जाओ, इस पेज पे आ जाओ। हमने लिखा है कि एटम इनडिविजिबल है, अविभाज्य है, डाल्टन की थियरी के हिसाब से, लेकिन मॉडर्न कॉन्सेप्ट से हमने बोला कि एटम बहुत सारे फंडामेंटल सबएटॉमिक पार्टिकल से मिलकर बना है, जिसमें कुछ परमानेंट है, कुछ टेम्पररी है। हमने बोला एटम आकारहीन है, डाल्टन ने बोला, तो हमने बोला मॉडर्न केमिस्ट्री में एटम के बहुत सारे मॉडल्स प्रपोज किए गए हैं उनके स्ट्रक्चर को समझने के लिए, और हर मॉडल में कोई भी मॉडल इनमें से परफेक्ट नहीं है, लेकिन हर मॉडल की कुछ ना कुछ खास बातें हैं। मैं वही आज की क्लास में आपको समझा रहा था। Atom neither can be created nor can be destroyed, ये एक आखिरी पॉइंट है, इसको एक्सप्लेन कर देता हूं क्योंकि ये तो एक्सप्लेन हो ही चुका ऑलरेडी कि atom is ultimate fundamental particle, ये सही नहीं है। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, ये सब चीजें बोलते हैं। एक इसको एक्सप्लेन कर देता हूं, atom neither can be created nor can be destroyed. आखिरी पॉइंट हो जाएगा आज का। बस पांच सात मिनट और हम लोग कर रहे हैं, फिर ये सेशन हम लोग का समाप्त हो जाएगा आज का, ठीक है। आइए अब अगला, atom neither can be created nor can be destroyed. मतलब डाल्टन साहब ने बोला आप परमाणु को बना नहीं सकते। परमाणु मतलब तत्व, element. Element is the collection of atoms, identical atoms, यही है ना। Element is the collection of identical atoms. एक तरह के परमाणुओं का संग्रह कौन है? तत्व, है ना। ध्यान से, many, white pen, white pen, in modern chemistry with the help of nuclear fusion and fission, and को हटा के nuclear fusion, fission and many other techniques, many को हटा के यहां सम कीजिए, many elements have been क्रिएटेड और सिंथेसाइज्ड। उन्होंने लिखा atom neither can be created nor can be destroyed. हमने हालाँकि ये पीछे बताया भी है, फिर भी मॉडर्न केमिस्ट्री में हमने लिखा with the help of, with the help of मतलब की मदद से, विद द हेल्प ऑफ मतलब की मदद से, किसकी मदद से बेटा? आज की आधुनिक रसायन शास्त्र में, केमिस्ट्री में किसकी मदद से? With the help of nuclear fusion, नाभिकीय संलयन और विघटन आपने पढ़ा होगा। Fusion, combination of fusion, combination को बोलते हैं और फ्यूजन टूटने को बोलते हैं, ठीक है। तो ये फ्यूजन और फिजन, संलयन और विघटन, ये दो प्रक्रिया है, ऐसी प्रक्रिया है, और भी कुछ प्रक्रियाएँ हैं, ठीक है, टेक्निक्स हैं, उपाय हैं, जो लगा करके कि बहुत सारे many elements have been created और सिंथेसाइज्ड। मॉडर्न केमिस्ट्री में नाभिकीय संलयन, विघटन और इसके जैसे और भी प्रक्रियाओं को लगा करके बहुत नए नए तरह के तत्व बनाए जा सकते हैं। आपके दिमाग में अगर एग्जाम्पल चल रहा होगा तो याद आ गया होगा, हमने करवाया, ठीक है। आ जाइए अच्छे से, मैं देख दिखा दे रहा हूं। आप जो पीरियोडिक टेबल बनाते हैं, इस पीरियोडिक टेबल में 118 एलिमेंट्स हैं। मैं बताऊं इसमें से एक बार फिर से आपको, इस 118 में पंचानवे एलिमेंट्स ही, 94 एलिमेंट्स ही नेचुरल है, प्राकृतिक है ओनली, और बाकी पंचानवे से लेकर के 118 तक, दैट इज कितने हो गए टोटल, आप देख लीजिए 24 ना, 24 एलिमेंट्स आर मैन मेड। इस 118 में ऐसा नहीं कि इसके बाद और तत्व नहीं आए, और भी आए, 24 एलिमेंट्स आर मैन मेड। तो उन्होंने बोला कि तत्वों को आप बना नहीं सकते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं। ये जो प्रयोग है, बहुत तरह के प्रयोग है, न्यूक्लियर फ्यूजन है, फिजन है, बम्बार्डमेंट है, ये सारे प्रयोग करके बहुत सारे तत्वों को बनाया जा सकता है। जैसे for an example atomic number 118, oganesson 118 आपके सिलेबस में पढ़ना होता है, इसको बनाने की प्रक्रियाएँ पढ़नी होती कि हम कैसे पढ़, बनाते हैं। कोई बता सकते हो जल्दी से, कोई बता दो तो देखूँ मैं किसी को पता है या नहीं। ऑर्गेनोजोन को बनाने का तरीका कैसे बनाया गया था, क्या कोई बता सकते हैं? देखूँ जरा।
बिल्कुल बॉम्बार्डमेंट इसकी टेक्नोलॉजी है, बॉम्बार्डमेंट इसका मेथड है, बिल्कुल बिल्कुल सही है। हमने कराया है, कुछ लोगों को करवाया है और नहीं अगर पता है तो मैं बता दूं, कैल्शियम के आइसोटोप का कैलिफोर्नियम पर बॉम्बार्डमेंट कराया जाता है। कैल्शियम के आइसोटोप का कैलिफोर्नियम पर बॉम्बार्डमेंट कराया जाता है और उससे बनाया जाता है ऑर्गेनोजॉन। हाँ बिल्कुल सही हो, बॉम्बार्डमेंट करके, bombardment of calcium atom on, हाँ very good Satya, very good, excellent, बहुत अच्छा, हाँ वेरी गुड। तो कैल्शियम के हैवी आइसोटोप को कैलिफोर्नियम जैसा, कैलिफोर्नियम एक एलिमेंट है, देखो कैसे बनाया गया ये, कैलिफोर्नियम एक नेचुरल एलिमेंट है, ये एक नेचुरल एलिमेंट है, ठीक है, और इस पर बॉम्बार्डमेंट कराया गया कैल्शियम 2048 से, इसका बॉम्बार्डमेंट क्या कराया गया, बॉम्बार्डमेंट, बमबारी, bombardment of heavy isotope of calcium. ये सब आगे पढ़ोगे आप, अभी हड़बड़ाना नहीं है। हैवी आइसोटोप ऑफ कैल्शियम, और इस तरीके से फाइनली ऑर्गेनोजॉन तैयार होता है 118, ठीक है, 248 होता है। एनीवेज ये 248 अभी रहने दीजिए, हटाइए। तो हमने क्या बोला कि कैलिफोर्नियम पर बॉम्बार्डमेंट कराया गया कैल्शियम के हैवी आइसोटोप का बनाया, तो आप एलिमेंट्स को बना सकते हो। जबकि आपको, अ, डाल्टन साहब क्या कह सकते हैं, क्या कह रहे थे कि atom neither can be created nor can be destroyed, but हाँ एटम हम बना सकते हैं। अब रही बात डिस्ट्रॉय की, डिस्ट्रॉय तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन उस एलिमेंट को तोड़ के किसी दूसरे एलिमेंट में हम कन्वर्ट जरूर कर सकते हैं। हाँ, कंप्लीट डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते आप, ठीक है, उस एलिमेंट को तोड़ के आप दूसरे फॉर्म में, मतलब आप उसको ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं दूसरे एलिमेंट में, लेकिन पूरे तरीके से समाप्त नहीं किया जा सकता, इसमें कोई दो राय नहीं, ठीक है। तो आज के लेक्चर में हम लोगों ने ये सीखा कि डाल्टन के जो चार पॉइंट थे उनके बारे में हम लोगों ने बातें करी। ये वाला कि एटम इंडिविजिबल है, हमने आपको बताया कि एटम बहुत सारे सब एटॉमिक पार्टिकल से मिलके बने होते हैं, कुछ उसमें परमानेंट है, कुछ उसमें टेम्पररी है। एटम स्ट्रक्चरलेस है, जी नहीं, एटम के स्ट्रक्चर को समझने के लिए टाइम टू टाइम बहुत सारे एटॉमिक मॉडल्स प्रपोज किए गए हैं, ठीक है। हर मॉडल्स की अपनी कुछ खासियत है, कुछ खास चीजें हैं, कोई भी मॉडल एग्जैक्टली परफेक्ट नहीं है। एटम को क्रिएट कर सकते हैं, बना सकते हैं, बहुत सारे मैनमेड एलिमेंट्स हैं, 24-24 एलिमेंट्स पीरियोडिक टेबल में मैनमेड है, ठीक है। ऑर्गेनिजोन सबसे आपका आखिरी एलिमेंट, कैलिफोर्नियम नाम के एलिमेंट पर, अ, कैल्शियम का बॉम्बार्डमेंट, बमबारी करके वो क्रिएट किया जाता है क्या, अ, अच्छा मैंने वहाँ नेचुरल लिख दिया है गलती से, या मैंने नेचुरल लिख दिया है गलती से। कैलिफोर्नियम भी एक आर्टिफिशियल एलिमेंट है, सॉरी, या मैंने गलती से नेचुरल लिख दिया। ये एक मैनमेड एलिमेंट है, ये भी एक मैनमेड एलिमेंट, ठीक है, 98 होता है। तो कैलिफोर्नियम पर कैल्शियम का बॉम्बार्डमेंट करा के वापस आ जाता हूं यहां पे, सॉरी, ठीक है। तो एटम को बना सकते हैं, हाँ, डिस्ट्रॉय कंप्लीट नहीं कर सकते, बट उसको हम ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं, बदल सकते हैं किसी दूसरे एलिमेंट में। और अल्टीमेटली हमने बोला कि atom is ultimate fundamental particle of matter, ये भी सही नहीं है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन जैसे और भी फंडामेंटल पार्टिकल्स हैं। तो आज के इस फंडामेंटल बेसिक लेक्चर में सिर्फ यही चीजें हुई, हम लोगों ने डिस्कस करा, एटम से रिलेटेड बातें हम लोगों ने करी। नेक्स्ट क्लास में जो अगली आपकी क्लास होगी, अगला जो आपका वीडियो होगा, उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे अब इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, उनके प्रॉपर्टीज के बारे में, उनके चार्ज के बारे में, मास, साइज, एटम का साइज, न्यूक्लियस का साइज, बहुत सारी बातें होंगी। तो आज के लिए बस यहीं पे इसको स्टॉप करता हूं। उम्मीद है आप सभी लोगों को आज का सेशन बेसिक लेवल पर जो भी चीजें हमने डिस्कस करी आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो बहुत सारा प्यार आप सब लोगों को, अच्छे से पढ़िए, बढ़िया से मन लगा के काम कीजिए, फोकस बना रहे। ऑनलाइन वाली चीजों की बहुत अच्छी चीजें होती हैं कि टाइम वेस्ट नहीं होता है, बट ये तब जब आपका खुद पर नियंत्रण हो। अगर आपने नियंत्रण खो दिया तो ऑनलाइन से ज्यादा समय की बर्बादी कोई नहीं कर सकता। ये एक नाभिकीय न्यूक्लियर वेपन की तरह होता है कि जब आपके पास ये वेपन होता है तो कोई दूसरा कोई कुदृष्टि नहीं डालता है, आपसे डरता है। लेकिन अगर आपने इसका गलत उपयोग कर दिया तो तबाही और तबाही है। तो ऑनलाइन की चीजें एग्जैक्टली एक वेपन है, बहुत बड़े न्यूक्लियर वेपन की तरह। अगर आपने इसको कंस्ट्रक्टिव वे में इस्तेमाल किया तो उतने ही देर में आपका लेक्चर कंप्लीट हो जाएगा। आप सिंसियरली बहुत सारी चीजें पढ़ोगे, आपको कहीं जाना नहीं पड़ेगा, आना नहीं पड़ेगा, लेकिन सिंसियरिटी ऑनलाइन की चीजों में बेहद जरूरी है। उम्मीद करता हूं आज की चीजें अच्छे से समझ में आई। मिलते हैं हम लोग अगले दिन। Thank you so much, love you all, bye bye.